Chat with me.
Yeah, are you ready?
She got me in my
Hey, hey.
देश में चाइनीज़ ऐप टिकटॉक पिछले साल अप्रैल 2019 में भारत में बैन हो गया था। मद्रास हाई कोर्ट ने इसे बैन कर दिया था और सुप्रीम कोर्ट ने भी हाई कोर्ट के इस फैसले पर मोहर लगा दी थी। उस वक्त टिकटॉक देश में बैन हो गया था और प्ले स्टोर से हम टिकटॉक ऐप को डाउनलोड नहीं कर सकते थे, लेकिन बाद में टिकटॉक ने वापसी कर ली थी। देश में टिकटॉक को लेकर अक्सर विवाद रहते हैं, क्योंकि देश के लोगों का मानना है कि टिकटॉक पर लोग लाइक के लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं। वह कई ऐसे स्टंट करते हैं जिससे उनकी जान तक चली जाती है, चाहे फिर वो गाड़ी से बाहर निकलकर चलना हो या फिर अजीबोगरीब हरकतें हों। टिकटॉक युवा पीढ़ी का भविष्य खराब कर रहा है। आजकल छोटे छोटे बच्चे पढ़ाई छोड़कर टिकटॉक पर वीडियो बनाते हैं। टिकटॉक माध्यम का इस्तेमाल सभी करते हैं। टिकटॉक पर वीडियो बच्चे से लेकर बड़ी उम्र तक के लोग देखते हैं। टिकटॉक पर अक्सर हमें अश्लील वीडियो देखने को मिलती हैं। लोग लाइक पाने के लिए किसी भी हद तक गिर जाते हैं। लेकिन अब टिकटॉक को लेकर विवादों में आई हैं मिस्र की एक डांसर। आइए आपको बताते हैं। टिकटॉक पर मिस्र की एक हाई प्रोफाइल बयालीस वर्षीय Belly Dancer el-Masry को टिकटॉक पर उत्तेजित वीडियो पोस्ट करना भारी पड़ गया। काहिरा की कोर्ट ने उनके ऊपर दुर्व्यवहार और अनैतिकता के लिए उकसाने का आरोप लगाया, जिसमें उनको तीन साल की सज़ा और तीस हज़ार पाउंड यानी चौदह लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। डांसर अल-मैसी को अप्रैल में सोशल मीडिया पर वीडियो और तस्वीरों की जांच के दौरान गिरफ्तार किया गया। उन्होंने इस वीडियो को टिकटॉक पर सार्वजनिक रूप से शेयर किया है। उन पर लोगों में उत्तेजना बढ़ाने का आरोप लगाया गया है। Belly Dancer ने इन आरोपों को अस्वीकार कर दिया और खुद को निर्दोष बताया। उन्होंने कहा कि यह वीडियो उनके फ़ोन से चोरी हो गई है और बिना सहमति के शेयर की गई है। काहिरा की अदालत ने उनके ऊपर फैसला सुनाते हुए कहा कि सोशल मीडिया पर यह वीडियो अनैतिकता फैलाने के उद्देश्य से शेयर किया गया है। उन्होंने मिस्र में अपने परिवार के सिद्धांतों और मूल्यों का उल्लंघन किया है। वहीं कोर्ट ने इस फैसले को लेकर एक संसद सदस्य जॉन क्लार्क ने कहा कि भ्रामकता और स्वतंत्रता के बीच काफ़ी बड़ा अंतर है। अन्य कई महिलाओं और अल-मैसी सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियो डालकर परिवार के मूल्यों को बर्बाद कर रही हैं, जो कि संविधान के खिलाफ है। हाल ही में टिकटॉक वर्सेस यूट्यूबर के दौरान टिकटॉक फिर से विवादों में आ गया था, जिससे टिकटॉक की रेटिंग काफ़ी गिर गई थी। अब तो देश में टिकटॉक को बंद करने की मांग फिर से उठी है, क्योंकि भारत चीन विवाद के बाद चाइनीज़ ऐप को बंद करने की लगातार मांग हो रही है। इस मुद्दे में सवाल यह उठता है कि क्या भारत में भी टिकटॉक के अश्लील वीडियो पर जुर्माना लगाना चाहिए? आपकी इसके बारे में क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए, वीडियो पर लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।